आज हम लोग देखेंगे कि एआई वॉइस को कैसे यूज़ करना है,
कैसे एआई वॉइस को जनरेट किया जा सकता है। इस तरीके से आप अपनी आवाज़ को।
एआई वॉइस में क्लोन कर सकते हो।
और एआई वॉइस के थ्रू ऑडियो कौन भी अगर आपको बनानी है तो वो भी कैसे बनाई जा सकती है।
हाय गाइस, मेरा नाम है Kripesh Adwani. यहाँ पर मैं डिजिटल टूल्स और एआई के बारे में बातचीत करता रहता हूँ। आज हम लोग बात करने वाले हैं elevenlabs के बारे में। इसका फ्री प्लान देखेंगे, पेड प्लान देखेंगे।
और कैसे इसको यूज़ करना है ए टू जेड सब कुछ बताऊंगा आज के इस वीडियो में।
सो elevenlabs क्या है? elevenlabs एक ai voice generator है। यहाँ पर आप लोग कुछ भी अपना टेक्स्ट डालोगे एंड वो आपको यहाँ पर
Life isn't about finding yourself.
AI voice generate करके दे देगा। पहले हम लोग यहाँ पर इसके फ्री वर्जन के बारे में बात कर लेते हैं। फ्री वर्जन में यहाँ पर आपको 10,000 कैरेक्टर्स पर मंथ मिल जाते हैं। ये रहा इसका यूज़र इंटरफेस। सबसे पहले यहाँ पर आपको ऊपर देखने को मिलेगा दो ऑप्शन, टेक्स्ट टू स्पीच और speech to speech. Text to speech में मतलब यहाँ पर मैं कुछ टेक्स्ट करूँ, टाइप करूँगा, उसके बेसिस पर यहाँ पर एआई वॉइस जनरेट होगी। स्पीच टू स्पीच पे मैं अभी आगे आता हूँ। सबसे पहले इसकी सेटिंग्स देख लेते हैं हम लोग। यहाँ पे सबसे पहले आता है मॉडल। सबसे पहले इन्होंने जो रिलीज़ किया था that was English V one. फिर यहाँ पे दो तीन और मॉडल्स को इन्होंने रिलीज़ किया है। डिपेंडिंग कि कुछ, किस तरह के आप लोग वॉइस ले रहे हो उस तरह से यहाँ पे मॉडल पे स्विच हो जाता है। किस, कोई मॉडल्स hindi के लिए अच्छे हैं, कोई इंग्लिश के लिए अच्छे हैं, कोई ट्यूनिंग के लिए अच्छे हैं। बेस्ट पार्ट ये है कि जैसे ही आप लोग यहाँ पे डिफरेंट वॉइसेस सिलेक्ट करते हो, ये ऑटोमेटिकली मॉडल सिलेक्ट कर लेता है आप लोगों के लिए। जैसे इसने, जैसे मैंने एमिली सिलेक्ट किया, इसने कहा कि आप यहाँ पे वी वन यूज़ करो, तो we will use V one. इसलिए आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिर्फ यहाँ पे वॉइस सिलेक्ट करनी है कि आपको कौन सी वॉइस में चाहिए। अब यहाँ पे आपको बहुत सारी वॉइसेस मिल जाती है फ्री में। You can just select. जो मोस्ट पॉपुलर है वो एडम की है। तो जैसे यहाँ पर आप इसको सिलेक्ट करके एक बार प्ले करके भी देख सकते हो कि किस तरीके से वो साउंड करेगा।
Allow the world to live as it chooses.
Then इसके बाद है यहाँ पे वॉइस सेटिंग। सबसे पहले स्टेबिलिटी। स्टेबिलिटी मीन्स जितना ज़्यादा आप इसको स्टेबल करोगे उतनी ज़्यादा वो मोनोटोन हो जाएगी आपकी वॉइस, एंड जितना ज़्यादा इसको लेस स्टेबल करोगे उतने ज़्यादा वो एक्सप्रेशंस ऐड कर देगा आपकी वॉइस में।
अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें, मुझे काफी हेल्प होगी। धन्यवाद। ए, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक जरूर करें, <laughs> मुझे काफी हेल्प होगी। धन्यवाद।
इन शॉर्ट अगर आपका कंटेंट ज़्यादा बड़ा है तो मोर स्टेबल पे जाओ, अगर आपका कंटेंट छोटा है तो आप लोग लेस स्टेबल भी यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। Then आता है क्लैरिटी प्लस सिमिलैरिटी। ये वाले जो दो ऑप्शन है इसका यूज यहाँ पे यूज़ यहाँ पे स्पीच टू स्पीच में होगा। यहाँ पर बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा टेक्स्ट टू स्पीच में इन दोनों का यूज़ करके। Then यहाँ पर है स्पीकर बूस्ट। इसको मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं दिखा, मैंने इसको यूज़ करके देखा, अनयूज़ करके देखा, कुछ यहाँ पे आपको ज़्यादा फर्क नहीं दिखेगा। इसको टिक मार्क रहने तो ज़्यादा बेटर रहेगा। Then यहाँ पर आपको आपका टेक्स्ट सेंटर कर देना है, वॉइस सेलेक्ट कर देनी है कौन सी वॉइस में आपको चाहिए। You need to click generate. यहाँ नीचे आपको पता चल जाएगा कि ये कितने कैरेक्टर्स कंज्यूम कर रहा है और अभी तक आपके पास कोटा कितना रिमेनिंग है। मंथ के एंड में वापस से आपको टेन थाउजेंड कैरेक्टर्स मिल जाएंगे।
बहुत सी अफवाहों के साथ कई ऐसी सच्ची घटनाएं भी हैं जिन पर यकीन कर पाना बहुत मुश्किल है।
इस तरीके से आपकी एआई वॉइस यहाँ पे जनरेट हो जाएगी। You can download it in M P four format from here. ये आपकी डाउनलोड हो जाएगी।
देन आता है हमारे पास स्पीच टू स्पीच। यहाँ पर आपको टेक्स्ट एंटर करने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर आप लोग सिर्फ अपनी ऑडियो फाइल को अपलोड करोगे एंड देन उस ऑडियो फाइल में से वो टेक्स्ट को एक्सट्रैक्ट कर लेगा एंड then AI voice में कन्वर्ट कर देगा। बेस्ट पार्ट ये रहता है कि यहाँ पे जो भी आपके एक्सप्रेशंस रहेंगे, स्टाइल रहेंगे, वो उसको वहाँ पर कंसिडर कर लेगा। फॉर एग्जाम्पल
अभी जो आप लोग सुन रहे हो वो एक एआई वॉइस है, लेकिन जो एक्सप्रेशंस मैं यहाँ पर दे रहा हूँ, जिस तरीके से मैं बोल रहा हूँ, जो भी यहाँ पर मैं जिस भी वर्ड पर ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ कि लाइक ज़रूर करना है आपको इस वीडियो को। अगर आपको देख रहे हो पसंद आया तो लाइक किए एकदम मत जाना। ये जो एक्सप्रेशन है ये मैं डाल सकता हूँ through speech to speech.
then we go to voices. Voices में यहाँ पर आप लोग एक्सप्लोर कर सकते हो। जैसे बहुत सारे यहाँ पे दूसरे लोगों ने वॉइसेस बना के रखी है। अगर आपको जो प्री मेड वॉइसेस है वो पसंद नहीं आ रही है तो you can search the voice library here. जैसे यहाँ पर मार्कस की वॉइस है, एलिस की वॉइस है, आपको इंडियन वॉइस चाहिए तो you can just search for Indian voice. अगर आपको किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में चाहिए तो you can search the voices from here, वो सब यहाँ पर आपको मिल जाएगी। You can just, uh, listen to the sample, जो अच्छा लगे जो अच्छा लगे वो आप लोग यहाँ पे रख सकते हो।
Men are disturbed not by things.
अब बात करते हैं हम लोग इसके प्रीमियम प्लान्स के बारे में। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। For the first month you can get started with dollar one और क्रिएटर प्लान डॉलर इलेवन पे, तो फर्स्ट मंथ पे आपको यहाँ पे ऑफ भी मिल जाएगा। यहाँ पे कैरेक्टर लिमिट्स थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है, कस्टम वॉइसेस आप लोग बना सकते हो, इंस्टेंट voice cloning का ऑप्शन है और यहाँ पर प्रोफेशनल voice cloning का ऑप्शन भी खुल जाता है। Plus you can create some long form content as well. Premium plan लेना हो तो उसका नीचे लिंक मिल जाएगा, that will be my affiliate link. आपको भी डिस्काउंट मिलेगा, मुझे भी यहाँ पे कमीशन मिल जाएगी। तो if you like my work you can use my link from the description section below. Now premium plan, plan के फीचर्स बता देता हूँ। चलो कैरेक्टर्स तो ज़्यादा मिलेंगे ही, उसके अलावा you can have your own custom voice, क्योंकि कभी कभार क्या होता है यूट्यूब आजकल बैन कर रहा है, अगर आप लोग यहाँ पर कोई एआई वॉइस को यूज़ कर रहे हो तो हो सकता है वहाँ पर आपको मोनेटाइजेशन नहीं मिले इतनी ईजिली। इसलिए आप लोग यहाँ पर आप लोग अपनी वॉइस का यूज़ कर सकते हो। You can record a voice, you can upload an audio file. तो ये यहाँ पर आपकी वॉइस की प्रोफाइल बना लेगा and then after this you can use your voice to create content. For example ये रही मेरी वॉइस के पी हिंदी, इसको मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा।
अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें, मुझे काफ़ी हेल्प होगी। धन्यवाद।
कितना सिमिलर लगा do let me know in the comment section below. लेकिन हाँ ठीक है, ये कुछ अलग वॉइस रहेगी एंड देन इस वॉइस पे कॉपीराइट आना या फिर मोनेटाइज नहीं होने के चांसेस कम रहेंगे। तो you can add your voice. और इसी तरीके से आप एक प्रोफेशनल voice cloning भी है, इसमें जो वॉइस रहेगी वो इनके हिसाब से थोड़ी ज़्यादा बेटर रहती है। जैसे ये रहा, यहाँ पर मैंने ज़्यादा लॉन्ग फॉर्म कंटेंट अपलोड किया था, ये पूरा इंग्लिश वॉइस है एंड ये वाली वॉइस ज़्यादा बेटर रहेगी compare to instant voice cloning. And then professional voice cloning कभी कभार एक महीना भी ले लेगी ट्रेन करने में अपने डेटा सेट को। मेरे केस में जल्दी हो गया था, विद इन अ वीक ये पूरा प्रोसेस हो गया था। तो अगर मैं यहाँ पर आपको इसका डेमो सुनाऊँ,
Right now I am in a lot of excitement. I am fully recharged and telling you guys to like the video. If you like it, then you will have to buy it through my link in the comments below.
तो ये जो अभी आपने सुना ये मेरी प्रो वॉइस थी, इसको मैंने इंग्लिश में ट्रेन किया। और जो मेरी हिंदी वॉइस है वो क्लोन वॉइस है, वो थोड़ी जल्दी हो जाती है। प्रो वॉइस यहाँ पे थोड़ी ज़्यादा डिफाइंड रहेगी, थोड़े ज़्यादा कैरेक्टरिस्टिक्स रहेंगे। जैसे मैं यहाँ पे बोलता हूँ मैं यहाँ पे ज़्यादा अपलोड कर पाऊँगा, ज़्यादा बेटर ट्रेनिंग रहेगी प्रो वॉइस में।
मुझे यहाँ पे कितना फ़र्क दिखा है, अराउंड थर्टी परसेंट तक का मुझे फ़र्क दिखा है। Do let me know कि आपको एक्चुअल में कुछ फ़र्क दिखा है या एक्चुअल में आपको ये कुछ आ, काम की चीज़ लगी भी है कि नहीं। Then यहाँ पर अगर आपको लॉन्ग फॉर्म कंटेंट बनाना है तो you will need to come into projects. Projects पे आप लोग यहाँ पे क्रिएट न्यू प्रोजेक्ट करोगे, you can create an empty project. Next यहाँ पे आप लोग बेसिक डिटेल्स डाल दोगे और बेसिक डिटेल्स ऐड करने के बाद कुछ इस तरीके से यहाँ पर ओपन हो जाएगा। You can select every paragraph like this and then you can change कि कौन उसका ऑथर रहेगा, सेकंड पैराग्राफ का कौन ऑथर रहेगा। You can play it out किस तरीके से यहाँ पे प्ले हो रहा है and then you can download everything at once from here. यहाँ पे चैप्टर वाइज भी इसको डाउनलोड कर सकते हो।
Once upon a time. Once upon a time in the quaint village of Storyville, there lived a little girl named Elsa who had a magical connection with books. One day, while exploring the village, Elsa stumbled upon.
इस तरीके से आपको रीड करके सुनाएगा ना, ये ऐसा रहेगा कि एक ऑडियो बुक जैसा हो। Then there is audio native feature. ये उन लोगों के लिए जो ब्लॉगर्स हैं या फिर जो कंटेंट लिखते हैं, उनको अगर ऑडियो फॉर्म चाहिए उनके कंटेंट का और अपनी ऑडियंस को भी सुनाना है तो वो उसके लिए यूज़ कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है अपने एक पेज के लिए, अपने ब्लॉग पेज के लिए। तो जैसे अबाउट मी वाला पेज है एंड if I want कि जो मेरी ऑडियंस है वो इसको सुन सके तो I can use this one, copy this I frame और फिर मेरे ऑडियंस जो भी मेरे अबाउट अस पेज में लिखा हुआ है उसको वहाँ पे सुन पाएगी।
Money.com is a tech review blog that will help you in purchasing the right digital tools and keep you updated with the latest technical concepts. Bloggers, online entrepreneurs, small business owners, and tech enthusiasts will find valuable.
Basically आपके ब्लॉग पे text to AI voice generator लग जाएगा through this tool. Next important thing है यहाँ पे डबिंग की। हालांकि मुझे काफ़ी अच्छी नहीं लगी है। क्यों? क्योंकि कोई भी अगर मैं यहाँ पे वीडियो डाल रहा हूँ, जैसे एक ऑडियो फाइल है इंग्लिश टू हिंदी की, मैं यहाँ पे इसको व्यू करता हूँ, मैंने ये इंग्लिश में अपलोड किया था, इसने इसको हिंदी में यहाँ पे डब कर दिया है ऑटोमेटिकली।
क्या आप एआई का उपयोग करके पैसा कमा सकते हैं? क्या आप इसे वाणिज्यिक रूप से उपयोग कर सकते हैं? एआई कला के संबंध में कानून क्या है?
तो ये जो ट्रांसलेट कर रहा है, ट्रांसलेट तो अच्छा कर रहा है, लेकिन ये बहुत ज़्यादा रिच हिंदी है। रिच मतलब बहुत ज़्यादा यहाँ पे डीप वोकैबुलरी का यूज़ किया गया है। अब मुझे यहाँ पे कुछ वर्ड्स को ईजी चीज़ ईजी में कन्वर्ट करना हो तो वो मैं नहीं कर सकता हूँ। ये पूरा एक ही बार में जनरेट होता है एंड then बीच में आप लोग यहाँ पे कुछ स्पेसिफिक चीज़ें नहीं बता सकते हो, इसलिए मुझे ये डबिंग बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं लगी है। राइट now इतना अच्छा नहीं है, फ्यूचर अच्छा है। अब elevenlabs में कुछ एडवांस चीज़ों के मैं बारे में बात करता हूँ, वो है इनकी प्रॉम्प्टिंग। यहाँ पर आप लोग कुछ एक्स्ट्रा फंक्शंस के थ्रू अपने जो टेक्स्ट है उसको और ज़्यादा बेहतरीन कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आपको यहाँ पे ब्रेक टाइम चाहिए कि एक सेकेंड का पॉज चाहिए तो you can add this command और वो एक सेकेंड का बीच में पॉज ले लेगा। उसके बाद अगर यहाँ पर आपको पॉज चाहिए और डिफाइन, डिफाइन नहीं कर पा रहे हो कि ऐसी नॉर्मल पॉज चाहिए तो you can add hyphens. अगर बहुत ज़्यादा पॉज चाहिए तो you can add two hyphens. और अगर आपको कुछ हेजिटेशन या नर्वसनेस दिखानी है तो you can have three dots, I guess so, इस तरह के you can have conversational type of things. Then आता है यहाँ पे pronunciations, if you want to add pronunciations तो इस तरीके से अपने इंग्लिश वर्ड्स के लिए प्रोनाउंसिएशंस ऐड कर सकते हो। हालांकि ये मुझे बहुत ज़्यादा ईजी टू यूज़ नहीं लगा है, थोड़ा डिफिकल्ट है, लेकिन ये गूगल करोगे तो you will get IPA और CPU alphabet pronunciations and you can use that. Now if you want to add emotions तो आपको अपने सेंटेंस के बाद इस तरीके से यहाँ पे इमोशंस लगाने पड़ेंगे। He said confusedly, he said angrily, इस तरीके से you can add some emotions.
Are you sure about that? He said, confused. Don't test me, he shouted angrily.
तो जो भी आपको इमोशंस चाहिए वो यहाँ पर आपको टाइप करना पड़ेगा एंड then post editing में इस वर्ड को रिमूव करना पड़ेगा। अब यहाँ पर सबसे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि क्या ए आई वॉइस मोनेटाइज होगी, क्या यूट्यूब फेसबुक पे इसका यूज़ कर सकते हैं, मार्केटिंग के लिए यूज़ कर सकते हो? तो देखो मार्केटिंग के लिए तो you can use it, marketing, Facebook ads, Google ads के लिए you can easily use it. क्या ये मोनेटाइज होगी कि नहीं? पहले तो काफ़ी इजीली मोनेटाइज हो रही थी बट आजकल ये थोड़ा यहाँ पे स्ट्रिक्ट हो गए हैं। तो what you can do is कि अगर यहाँ पर आप लोग कोई भी वॉइस का यूज़ कर रहे हो उसको ओडासिटी में थोड़ा फाइन ट्यून कर लो, यूट्यूब पे उसके ट्यूटोरियल्स आपको मिल जाएंगे, Audacity A I voice tutorial, A I voice editing, तो वहाँ पर आपको मिल जाएगा। वो सारे स्टेप्स को फॉलो कर लो तो आपकी वॉइस यहाँ पे थोड़ी सी डिफरेंट हो जाएगी। एंड then अगर आपको उसमें उससे भी बचना है तो जैसे कि मैंने आपको बताया आप लोग अपनी वॉइस को क्लोन कर सकते हो इनके प्रीमियम प्लान्स पे, तो you can go there, you can have your pro voice and then उसका यूज़ करके और कंबाइन कर दो उसको ओडासिटी ओडासिटी के साथ में, तो that will be the combination जो कोई भी ब्रेक नहीं कर पाएगा और ईजिली मोनेटाइज हो जाएगा। And on top of that add your own creatives, अपने अच्छे क्रिएटिव्स लगाओ, videos, images, text effects, sound effects, background sound, sound, background music, ये सब मिक्स करके जब आप एक अच्छा एंड प्रोडक्ट बनाओगे तो फिर मोनेटाइज ईजीली हो जाएगा। अब अगर मैं सम अप करूँ elevenlabs को तो जो मुझे फीचर्स इसके अच्छे लगे हैं वो है इसकी वॉइस क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी है, स्पीच टू स्पीच का फीचर अच्छा है, voice cloning अच्छी लगी है और लॉन्ग फॉर्म कंटेंट के लिए भी अच्छा है। कुछ ना जो चीज़ें मुझे पसंद नहीं आई है, सबसे पहले उसमें कस्टमाइजेशन के ऑप्शंस, बहुत ज़्यादा इमोशंस मैं ऐड नहीं कर सकता हूँ, ईजिली इमोशंस को ऐड नहीं कर सकता हूँ, मुझे वो टेक्स्ट लिखना पड़ेगा, देन उसको बाद में वापस से क्रॉप करना पड़ेगा। देन यहाँ पे वॉइस डबिंग में थोड़े बहुत इंप्रूवमेंट करे जा सकते हैं एंड जो प्रोनाउंसिएशन की डिक्शनरी है उसको भी ऐड करना ईजी नहीं है। सो ओवरऑल काफ़ी अच्छा टूल है, आप लोग इससे स्टार्ट कर सकते हो, फ्री प्लान से स्टार्ट कर सकते हो and then later on you can move to their paid plans. That was it for this one. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसको लाइक जरूर कर दीजिएगा और मुझे सपोर्ट करने के लिए you can buy through using my link in the description section below. Thank you so much for watching. I will see you guys in the next one. Good bye.